दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल टीचिंग करियर सेंटर में। तो चलिए आज हम लोग देखेंगे बिहार पुलिस में जो मध्यकालीन भारत के जितने भी इतिहास के 2002 से लेकर 2010 तक सभी पूछे गए प्रश्न सभी को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो बस आप लोग बने रहिए और इसके बाद जो बायोलॉजी का जो भी पार्ट आपका बचा है वो बायोलॉजी का पार्ट हम लोग कवर करेंगे। उसके बाद जो है आधुनिक भारत को इतिहास करेंगे, यानी एक दिन आर्ट्स एक दिन साइंस लेकर चलेंगे तो आपका एग्जाम तक पूरा क्लियर हो जाएगा। और आज जो है बिहार दरोगा बारह का मेरिट लिस्ट दे दिया है, जिसका भी हुआ है उसको ढेर सारी शुभकामनाएं और जिसका भी मित्र नहीं हुआ है उसको ज़्यादा हताश नहीं होना है, आप लोग तैयारी बस करते रहें, आपका भी सिलेक्शन बहुत जल्द हो जाएगा। चलिए आज के सेशन के हम लोग क्या करेंगे, मध्यकालीन भारत के इतिहास को कवर करेंगे जो कि अभी तक पूछे गए प्रश्न है। और इसका जो है पीडीएफ आपको टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएगा, तो जो भी अभी तक टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं हुए इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप लोग जुड़ जाइएगा। चलिए आज के सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। और हम आपको बता देना चाहते हैं कि जो आपका बारह सौ पचहत्तर का दरोगा का पीटी और मेंस का क्वेश्चन हुआ था वो हमने पूरा हंड्रेड क्वेश्चन आपको एकदम ओरिजिनल क्वेश्चन कवर करवा दिए हैं इसी चैनल पे। अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंक भी हम लोग डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं। चलिए आज का जो क्वेश्चन है दिया गया है, मध्यकालीन इतिहास में से डैश में से डैश कहाँ तक कहा जाता है, यानी मध्यकालीन भारत का इतिहास जो है जिसको कि हम लोग मेडिवल हिस्ट्री कहते हैं वो कहाँ से कहाँ कहाँ तक होते हैं, ठीक है। तो ये आपको जानकारी है। देखिए ये बिहार पुलिस कांस्टेबल 2012 में पूछा गया, शिफ्ट दूसरा में। तो बोल सकते हैं कि सातवीं सदा यानी कि आठवीं सता ईस्वी से यानी कि 712 ईस्वी से जब मोहम्मद बिन कासिम जब भारत में आया तो वहाँ से मध्यकालीन भारत की इतिहास हम लोग जानते हैं। तो बोल सकते हैं कि आठवीं सदी से सोलहवीं सदी के बीच। और इसका जो है आंसर है, सभी इतिहासकार जो है विवादित आंसर है, कोई पंद्रहवीं सदी तक बोलते हैं, तो ये आपको विवादित लेके चलना है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मुसलमान कौन था? तो भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मुसलमान कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम ने कब इस पर भारत पर आक्रमण किया था? तो याद रखिएगा 712 ईस्वी में। कब किए थे? 712 ईस्वी में किए थे। तो ये भी चीज़ एकदम आपको जानकारी रहना चाहिए। और ये कहाँ पर किए थे? तो याद रखिएगा सिंध पर किए थे। और सिंध का उस समय शासक कौन था? तो चच वंश के शासक थे कौन? दाहिर। याद रखिएगा दाहिर उस समय शासक थे। तो ये सब चीज़ एकदम आपको जानकारी रहना चाहिए। और भारत में जो है सबसे पहला जजिया कर किसने लगाया? तो मोहम्मद बिन कासिम में। काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया? तो आपको पता है मोहम्मद गजनवी। यहाँ पर सुल्तान मोहम्मद गजनवी होगा। सुल्तान मोहम्मद गजनवी ने 1000 से लेके 1025 तक आक्रमण किए थे भारत पर। और एक हज़ार दस सौ पच्चीस तक जब भारत पर आक्रमण किए तो सबसे लास्ट इसका आक्रमण क्या था? तो सोमनाथ का। सोमनाथ का मंदिर था, सोमनाथ के मंदिर को लूटा था मोहम्मद गजनवी ने। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर यहाँ से आपका हो जाएगा। और यहाँ से आपको पता है कि 20 लाख दिनार इसको हासिल हुआ था। क्या हुआ था? 20 लाख दिनार इसको हासिल हुआ था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रहना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था? तो आपको बता दें कि यहाँ पर से कुतुबुद्दीन ऐबक आ गया, तो यहाँ पर कौन आ गया? दिल्ली सल्तनत।
दिल्ली सल्तनत की बात करें तो हम तो 1206 से लेके 1526 तक दिल्ली सल्तनत ने कार्यकाल किए हैं। तो इसमें जो है याद रखिएगा गुलाम, गुलाम वंश है, गुलाम वंश है। तो इसका ट्रिक आता है एक, ये भी चीज़ याद रखिएगा, गुलाब खिले तो सूंघ लो, याद रखिएगा गुलाब खिले तो सूंघ लो, इस तरह से आपको याद रखना है, गुलाब खिले तो सूंघ लो, क्या कर लो, सूंघ लो। तो यहाँ से इस तरह से आप ट्रिक करके पूरा इसका देख सकते हैं। देखिए गौ से हो गया गुलाम वंश, ख से हो गया आपका खिलजी वंश, क्या हो गया खिलजी वंश, और उसके बाद तो से क्या हो गया तुगलक वंश, क्या हो गया तुगलक वंश, तुगलक वंश बोल सकते हैं। और लो से क्या हो गया लोदी वंश, क्या हो गया लोदी वंश। देखिए गुलाम वंश जो है ये 1206 से लेके कहाँ तक चला था, 1206 से लेके 1290 तक चले थे, कहाँ तक 1290 तक। वहीं खिलजी वंश की बात करें तो यह जो है 1290 से लेके 1320 तक चले थे, कहाँ तक 1320 तक चले थे। वहीं तुगलक वंश की अगर बात करें, तुगलक वंश जो है 1320 से लेके याद रखिएगा चौदह सौ चौदह तक चले थे, कहाँ तक 1414 से। और लोदी वंश जो है 1414 से लेके 1451 तक चले थे, तो ये एकदम सॉरी 1526 तक चले थे। तो इस तरह से आपको याद रखना है। यहाँ पर तुगलक वंश हमने आपको गलत बता दिया, तुगलक वंश जो है 1320 से लेके 1451 तक चले थे, 1451 तक। तो इस तरह से आपको याद रखना है। तो यहाँ ये बता दिया। तो यहाँ पर से पूछा गया कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था, तो बंगाल का गवर्नर किसको किया था, अली मर्दान को किए थे। किसको किए थे, अली मर्दान को। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर गुलाम वंश, गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे, कुतुबुद्दीन ऐबक थे। और ये जो है मोहम्मद गौरी के गुलाम थे और इसी ने जो है 1206 ईस्वी में जो है गुलाम वंश की स्थापना किया। तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, दिल्ली के किस सुल्तान ने स्वयं को निवायत ए खुदाई कहा था। तो दिल्ली के किस सुल्तान ने बोला है कि निवायत ए खुदाई कहा था, तो ये आपको जानकारी रहना चाहिए। किसने कहा था, तो ये आपको जानकारी रहना चाहिए। ये कहा था बलबन ने। किसने किया था, गयासुद्दीन बलबन बोल सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ से इल्तुतमिश, इल्तुतमिश के बारे में थोड़ी सी जानकारी आप अवेलेबल कर लीजिए। देखिए जैसे ही कुतुबुद्दीन ऐबक था, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद उसका बनता है पुत्र आराम शाह, और आराम शाह के बाद उसको आराम शाह को मृत्यु कर देता है इल्तुतमिश ने, और जो है इसने दिल्ली सल्तनत का इसको वास्तविक संस्थापक माना जाता है। दिल्ली सल्तनत का इसको वास्तविक संस्थापक इसलिए माना जाता है क्योंकि इसने जो है दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश के लाहौर राजधानी को ला के कहाँ पे बसाया, दिल्ली में लाया, और इसीलिए इसको दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। क्या माना जाता है, दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक। तो यहाँ से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C right answer हो जाएगा। चलिए जो जो क्वेश्चन आएगा आपका टोटल चीज हम लोग कवर करते जाएंगे। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, यहाँ पर से क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल के दौरान दीवान ए अर्ज विभाग था। तो दीवान ए अर्ज विभाग था बलबन के द्वारा। यहाँ पर दीवान है, दीवान ए अर्ज विभाग किसका था, तो याद रखिएगा ये बलबन के द्वारा था, बलबन द्वारा चलाया गया था। और इसको कौन थे, सैनिक विभाग से ये संबंधित थे। तो यहाँ पर से बोल सकते हैं सैन्य विभाग से। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ पर से राइट आपका हो जाएगा। समझ में आ गया। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, तोता ए हिंद के नाम से प्रसिद्ध अमीर खुसरो पैदा हुए थे। तो तोता ए हिंद के नाम से किसको जाना जाता है, अमीर खुसरो को। यही चीज याद रखिएगा, यही एग्जाम में पूछा जाता है। और यह जो है B S S, B बी एस सी सी में भी पूछा गया था, तो याद रखिएगा इंटर लेवल के एग्जाम में। और ये हुआ था पटियाली में। पटियाली कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, याद रखना है उत्तर प्रदेश। पटियाला नहीं मारना है, पटियाली मारना है। पटियाली उत्तर प्रदेश के कासगंज जिले में ये पाया जाता है पटियाली। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, सबका आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, तुर्गान ए चेहलगानी को किसने समाप्त किया? देखिए तुर्गान ए चेहलगानी, तुर्गान ए चेहलगानी कौन थे? तुर्गान ए चेहलगानी होता है 40 सरदारों का समूह, 40 सरदारों का समूह। आपको हम बताए थे कुतुबुद्दीन ऐबक जो है मोहम्मद गौरी का गुलाम था। ध्यान से सुनिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है मोहम्मद गौरी का गुलाम था, यानी मोहम्मद गौरी का गुलाम कौन हो गया? कुतुबुद्दीन ऐबक। और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था कौन? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश का, इल्तुतमिश जो कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम भी था और दामाद ही था। तो मतलब इल्तुतमिश हो गया गुलामों का गुलाम। गुलामों का गुलाम होने के लिए उसके बाद जो है उस पर बहुत सारे मतलब उसके जो समूह था उसने जो है उसको गुलामों का गुलाम कहकर पुकारना स्टार्ट कर दिया। वही उसी उसका जो है कोई खिलाफ ना हो, इसीलिए तुर्कान ए चेहलगानी का उसने स्थापना किया था। इसमें 40 सरदारों को समूह था और इसको समाप्त किसने किया था? तो यह किया था बलबन ने। किसने किया था? बलबन ने। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ से राइट आंसर आपका हो जाएगा। उम्मीद है सभी को समझ में आ गया। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान का पुनः नवा नामकरण अलाउद्दीन खिलजी द्वारा खिजराबाद कर दिया गया था? तो अलाउद्दीन द्वारा खिजराबाद जो किया गया था वो चित्तौड़ को किया गया था। किसको कहा किया गया था? चित्तौड़ को। यहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी आते हैं, तो अलाउद्दीन खिलजी जो है याद रखिएगा ये खिलजी वंश से संबंधित थे। किससे थे? खिलजी वंश से थे। तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जो भी अभी तक चैनल में नहीं जुड़े प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। क्योंकि अभी जो है बिहार पुलिस का जब तक एग्जाम होगा टोटल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम आपको करवा देंगे। जिस तरह देखिएगा 1275 दरोगा में जिस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है तो प्रीवियस ईयर से 30 से 40 प्रश्न डायरेक्ट उठा के पूछ दिए जाते हैं। तो ये तो आपको वीडियो से पता चल ही गया होगा। अभी तक हमने साइंस का करवाया, प्राचीन भारत का इतिहास करवा दिया, तो वहाँ से आपको पता चल गया होगा कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो यह सब वीडियो का सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए जो भी अभी तक चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, निम्नलिखित सुल्तानों में से कौन सा लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? देखिए लाख बख्श के कौन जाता जाना जाता था? यह जाना जाता था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो गुलाम वंश का स्थापना किया था 1206 ईस्वी में, लेकिन जो है इसका जो है चौगान खेलते वक्त 1210 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये भी चीज़ एकदम याद रखिएगा। और इसको लाहौर में दफनाया गया। कहाँ पर दफनाया गया? लाहौर में। कुतुबुद्दीन ऐबक की एक चीज़ और याद रखनी है, इसने जो है कुतुब मीनार की स्थापना किया था। किसका किया था? कुतुब मीनार का स्थापना किया था। इससे कई सारे प्रश्न बनते हैं। कुतुब मीनार में जो अलाई दरवाजा है वो किसने बनाया? तो याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया। किसने बनाया?
अलाउद्दीन खिलजी ने। कुतुब मीनार का निर्माण किसने किया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुब मीनार के निर्माण को नीम को पूरा किसने किया? तो याद रखिएगा इल्तुतमिश ने। और एक घटना आपको याद रखना कुतुब मीनार से, कुतुब मीनार के जो है फिरोज शाह तुगलक के समय जो है ये जो है थोड़ा सा ध्वस्त हो गया था इसका चौथा मंजिल। तो फिरोज शाह तुगलक ने जो चौथा मंदिर जो बनाया बनाया ऊपर से एक पांचवा मंजिल भी बना दिया। जब पहले जब इल्तुतमिश ने बनाया था तो इसका लंबाई था 225 फीट, और जब फिरोज शाह तुगलक ने इसको पांचवें महल का निर्माण करवाया तो ये हो गया 234 फीट। तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखना, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में अब पूछेंगे क्योंकि थोड़ा सा डीपली जाकर क्वेश्चन पूछते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्न में से किसने अपनी राजधानी दिल्ली से दक्षिण भारत में बदली थी? देखिए दिल्ली राजधानी से दक्षिण भारत में बदली थी तो ये बदला था कौन? तुगलक वंश के शासन मोहम्मद बिन तुगलक में। मोहम्मद बिन तुगलक को बहुत सारा बोलता है रक्त पिशासु, मतलब कि आलतू फालतू ये शासक थे, मतलब कि ये जो चीज़ को छूते थे, अगर सर दर्द को छुआ तो ये बुखार हो गया, बुखार को छुआ तो ये कैंसर हो गया, इस तरह के मोहम्मद बिन तुगलक थे। जो भी काम करना चाहते थे पहले ही खराब हो जाते थे। तो ये किसने किया था? तो दिल्ली से जो है दक्षिण भारत दौलताबाद लाया था। कौन लाया था? दौलताबाद। दौलताबाद कहाँ पर था? देवगिरी में है। देवगिरी को दौलताबाद ही बोला था। किसने लाया था राजधानी को? तो ये मोहम्मद बिन तुगलक ने। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मोहम्मद बिन तुगलक ने एक चलाया था दीवान एक कोही। क्या चलाए थे? दीवान एक कोही चलाया था। तो ये याद रखिएगा, दीवान एक कोही जो है कृषि विभाग से संबंधित था। कब किससे था? कृषि विभाग से संबंधित था। काफी बार एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, ये याद रखिएगा। मोहम्मद बिन तुगलक का अगर शासनकाल की बात करें तो ये 1325 से लेकर 1351 तक कार्यकाल किए थे, तो ये भी चीज याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया, दिल्ली सल्तनत की प्रथम महिला राजकर्ता कौन थी? देखिए दिल्ली शासक की प्रथम, तो दिल्ली सल्तनत का जो है आपको बताएं कि 1210 ईस्वी में जब मोहम्मद बिन सॉरी कुतुबुद्दीन ऐबक का जब मृत्यु हो गया तो उसके बाद कौन बना? इल्तुतमिश बना। तो इल्तुतमिश का जो है एक पुत्र था, याद रखिएगा फर्रुखसियर कुछ रज्जू करके नाम था। तो वो जो है जब शासक बनाया तो उसका जो है माँ जो है एकदम पूरा हस्तक्षेप कर देता था सभी चीज़ में। तो वहाँ के जो है मंत्रिपरिषद जो है एकदम पूरा विखंडित हो गए और रजिया को बना दिया रजिया सुल्तान। तो कौन थे? एकमात्र महिला कौन थे? रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान का शासनकाल है 1236 से लेकर 1246 तक है। तो ये चीज़ एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक ने किस वर्ष तुगलक वंश की साम्राज्य की स्थापना किया था? तो गयासुद्दीन तुगलक ने कब किया था? तो याद रखिएगा 1320 में किया था। कब किया था? 1320 में किया था। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। गयासुद्दीन तुगलक जो है तुगलक वंश के संस्थापक थे। कौन थे? तुगलक वंश के संस्थापक थे। तो ये भी चीज एकदम आपको ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा चंगेज खां के समकालीन थे? तो चंगेज खां के समकालीन थे इल्तुतमिश। कौन थे? इल्तुतमिश थे। तो ये एकदम याद रखिएगा इल्तुतमिश थे। तो इल्तुतमिश को क्या बोल सकते हैं? तो चंगेज खां के कौन थे समकालीन? इल्तुतमिश थे। तो यहाँ पर से इल्तुतमिश देख लीजिए ऑप्शन में, सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश, इसका पूरा नाम यही था। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। सीढ़ी शहर एवं सीढ़ी का दुर्ग का निर्माण किसने कराया? सीढ़ी शहर हो गया, सीढ़ी का दुर्ग कराया गया, हजार खंभों का महल हो गया, अलाई दरवाजा हो गया।
ये सब किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। ये जो है खिलजी वंश के शासक थे, तो याद रखिएगा खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? जलालुद्दीन खिलजी। कौन थे? जलालुद्दीन खिलजी थे। तो जलालुद्दीन खिलजी का जो है इसका चाचा था, अलाउद्दीन खिलजी का चाचा था और दामाद भी था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने इसका जो है मृत्यु कर दिया। उसके बाद जो अलाउद्दीन खिलजी ने अपना शासक बनाया। और ये याद रखिएगा दक्षिण भारत पर जो अभियान किए थे इसके शासक कौन थे? दक्षिण भारत के जो अभियान किए थे वो किसके, मतलब कि किसके साथ किए थे? तो याद रखिएगा मलिका कपूर। किसके साथ? मलिका कपूर एक प्रकार का बोल सकते हैं, मलिका कपूर जो है एक हिजरा था। ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इब्न बतूता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? देखिए इब्न बतूता जो है मोरक्को का निवासी था। किसका था? मोरक्को का निवासी था। और यह जो भारत है 1333 ईस्वी में आया था। और 1333 ईस्वी में कौन था? अभी तुरंत हमने बताया 1325 से लेकर 1351 तक मोहम्मद बिन तुगलक का काल था। तो मोहम्मद बिन तुगलक का काल था, ये एकदम याद रखिएगा। और ये जो है पूरा कुरान इसको याद थे, इसलिए जो है मोहम्मद बिन तुगलक ने इसको दिल्ली का काजी नियुक्त कर दिया। देखिए वो मोरक्को का था, तो ये बिल्कुल ठीक है। वह मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। उसने रेहला लिखा था, तो ये भी याद रखिएगा। इसने इसका जो यात्रा वृत्तांत है क्या है? रेहला। इसका पूरा नाम है किताब उल हिंद रेहला। क्या है? किताब उल रेहला। तो ये याद रखिएगा, इस तरह के एग्जाम में आपको आएंगे, सस्पिशन नहीं होना है। तो यहाँ पर से क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टी सभी सही है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, भारत में बाजार नियंत्रण प्रणाली किस सुल्तान द्वारा लागू की गई थी? तो भारत में जो है बाजार नियंत्रण प्रणाली सबसे पहले जो है अलाउद्दीन खिलजी ने लगाया। किसने लगाया? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख लीजिए कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। और इसको क्या बोलते थे? दीवान ए रियासत बोलते थे। क्या बोलते थे? दीवान ए रियासत। रियासत कौन लगाए थे? तो अलाउद्दीन खिलजी ने लगाए थे, तो ये भी ध्यान रखिएगा। बलबन ने क्या लिखाया था? दीवान ए अर्ज। कौन लगाए थे? दीवान ए अर्ज लगाए थे। तो ये चीज़ एकदम आपको जानकारी रहना चाहिए। मोहम्मद बिन तुगलक अभी तुरंत बताया हमने, दीवान ए कोही। कौन हो जाएगा? दीवान ए कोही। यह सब जो है बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, काफी बार एग्जाम में पूछे गए, तो ये सब फैक्ट को एकदम याद रखिएगा। फिरोज शाह तुगलक ने जो है इसके, इसके काल में जो है बहुत सारा दास रहते थे, ये बनाए थे कौन? दीवान ए बंदगान। कौन थे? दीवान ए बंदगान। ये याद रखिएगा, दीवान ए बंदगान। उसके बाद जो है कौन बनाए थे? दीवान ए खैरात। कौन बनाए थे? दीवान ए खैरात। ये सब जो है किसने, किसके शासनकाल का था? तो ये याद, याद रखिएगा फिरोज शाह तुगलक के था। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा शहर के संस्थापक कौन थे? तो आगरा शहर के संस्थापक कौन थे? सिकंदर लोदी। कौन थे? सिकंदर लोदी थे। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर लोदी आया है तो लोदी वंश के संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा बहलोल लोदी। कौन थे? बहलोल लोदी लोदी वंश के संस्थापक थे। तो ये एकदम चीज याद रखिएगा। और इसी का जो है शासक था कौन? सिकंदर लोदी। और सिकंदर लोदी। और इसके बाद जो था इब्राहिम लोदी। तो इब्राहिम लोदी को पराजित कर पानीपत के प्रथम युद्ध यानी कि बोल सकते हैं इक्कीस अप्रैल 1526 ईस्वी को जो है पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, जिसने कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। ये सब जानकारी आपको रहनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार के प्रवेश द्वार को जाना जाता है। अभी तुरंत हमने बताया कुतुब मीनार के बारे में सभी चीज बता दिया। कुतुब मीनार के प्रवेश द्वार को क्या बोलते हैं? अलाई दरवाजा।
अलाई दरवाजा ये देखिए दरोगा में पूछा गया है और इसके बाद जो है ये बिहार पुलिस में पूछा गया है। तो देख रहे हैं किस तरह के रिपीट होते हैं क्वेश्चन। और ये बिहार पुलिस में दो बार पूछ दिया, एक बार 2010 में पूछा है, उसके बाद 2020 में पूछा है। तो इस तरह के क्वेश्चन ये रिपीट होते हैं बार बार, तो इसीलिए बोलते हैं कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। और इसका किसने कराया था, तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किए थे। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया, किस सुल्तान ने दीवान ए अमीर कोही नामक एक विभाग की स्थापना किया था? अभी तुरंत बताया दीवान ए कोही किसने किया था, तो फिरोज शाह, सॉरी ये किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसके लिए किया था? कृषि विभाग के लिए। किसके लिए? कृषि विभाग के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए दोस्तों क्या बोला गया, कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी कौन था? अभी तुरंत बताया कुतुबुद्दीन ऐबक का उत्तराधिकारी इसका पुत्र जो है आराम शाह था। और यह बिहार पुलिस 2020 में पूछा गया, देखिए कितना लेटेस्ट पूछा गया है। और आराम शाह जो आयोग ने, आयोग लीडर थे, बोल सकते हैं कि आयोग शासक थे, और इसकी हत्या जो है इल्तुतमिश ने कर दिया। किसने कर दिया? इल्तुतमिश ने कर दिया। और कब कर दिया? तो याद रखिएगा 1212 ईस्वी में कर दिया था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है। इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, जौनपुर शहर की स्थापना किसने की थी? तो जौनपुर शहर की स्थापना किसने किया था? फिरोज शाह तुगलक ने किया था। फिरोज शाह तुगलक जो है याद रखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक के चचेरे भाई थे और इसी की याद में जो है जौनपुर शहर की स्थापना किया था। फिरोज शाह तुगलक ने जो है नहरों का जाल भी बिछाया था। अगर पूछेगा नहरों का निर्माण किसने किया था तो वो हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। लेकिन बोलेगा नहरों का जाल किसने बिछाया था तो वो हो जाएगा फिरासु फिरोज शाह तुगलक। और इसने जो है एक नहरों के जाल के लिए कृषि के लिए जो है एक हर्ष ए सर्व नामक संस्था चलाई थी, हर्ष ए सर्व। ये भी चीज़ एकदम ध्यान रखेगा। और ये जो है एक बटे दस वसूला जाता था। तो ये सब चीज़ जानकारी आपको रहनी चाहिए। देखिए ये बिहार पुलिस फॉरेस्ट गार्ड में पूछा गया है 2020 में। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। आप लोगों का सेशन अगर अच्छा लग रहा होगा सेशन को लाइक जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिल्ली के किस सुल्तान ने घोड़ों को दागने की प्रथा प्रारंभ किया था? देखिए सुल्तानों ने घोड़ों को दागने का प्रथा इसलिए प्रारंभ किया था कि जैसे ही युद्ध में घोड़ा जाता था तो सैनिक ने जो है ना खराब सब घोड़ा ला लेते थे, इसीलिए जो अलाउद्दीन खिलजी ने है जो सबसे पहले घोड़े को दागने का आरंभ किया था, तो अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा इसका right answer option number C. और यह देखिए 2010 में पूछा गया, ये क्वेश्चन हो सकता है कि आपका रिपीट फिर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, अलाई दरवाजा किसके शासनकाल में बना था? तो अलाई दरवाजा हमने काफी बार बताया, कुतुब मीनार का जो है दक्षिणी पार्ट, दक्षिणी मतलब एरिया का जो है ये बना था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। देखिए ये बिहार पुलिस में पूछा है 2010 में और फिर जाके इसको दरोगा में पूछ दिया गया था। हमने बोला था आपको ये दरोगा में पूछा गया था। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 14वीं शताब्दी में मोरक्को के किस यात्री व इतिहासकार का न्याय व्यवस्थापक के रूप में दिल्ली दरबार में मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा आया था? देखिए दिल्ली में मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में अभी तुरंत हमने बताया कौन आया था, इब्न बतूता। इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत कौन था, रेहला था। तो यहाँ पर से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यह 2010 में पूछा गया है।
चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के समीप किस उपनगर की स्थापना किया था? तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा दिया तो ये याद रखिएगा नागलपुरम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नागलपुरम। कृष्णदेव याद रखिएगा विजयनगर साम्राज्य के संबंधित थे, विजयनगर साम्राज्य से ये जो है सुलभ वंश से संबंधित थे, तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निकोलो कॉन्टी नामक इटावली यात्री किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यहाँ से थोड़ा सा ध्यान से समझिए, यहाँ पर से बहुत क्वेश्चन आपका बन जाएगा। और यह देखिए फॉरेस्ट गार्ड में पूछा है, हो सकता है आपके बिहार पुलिस में भी पूछ दे। तो निकोलो कॉन्टी जो है भारत आया था, वो आया था देवराय प्रथम के काल में। किसके काल में? देवराय प्रथम के काल में। तो याद रखिएगा देवराय प्रथम के कालकाल में आया था। उसके बाद देवराय द्वितीय में आया था कौन, याद रखिएगा ये आया था ईरान का यात्री अब्दुल रज्जाक। कौन आया था? अब्बू रज्जाक। ये याद रखिएगा अब्बू रज्जाक, ये याद रखिएगा किसके काल में आया था? देवराय द्वितीय के दौर में। कृष्णदेव राय के आया था 1515 ईस्वी में आए थे, याद रखिएगा 1515 ईस्वी में कौन कौन आए थे, तो ये भी चीज एकदम याद रखना है। जैसे हो गया आपका बारबोसा, क्या हो गया? बारबोसा। उसके बाद हो गया डोमिंग पायस, कौन हो गया? डोमिंग पायस। ये दोनों जो है आपको ध्यान रखना है। और यह जो है पुर्तगाली यात्री थे, पुर्तगाली यात्री आए थे किसके का शासनकाल में? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। ये चीज़ एकदम याद रखिएगा। एक था और इसमें चारों देख लीजिए, नुनीज, नुनीज दो है याद रखिएगा पुर्तगाली यात्री था और ये आया था अच्युतय, अच्युतय देवराय के काल में। तो यहाँ से ये चारों प्रश्न जो है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए आपको ध्यान से देख लेना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, निम्न में से कौन सी घटना सबसे पहले घटी? तो निम्न में से कौन सी घटना बोल रहा है कि सबसे पहले घटी? देखिए कुतुब, कुतुब शाह का गोलकुंडा राज और पुर्तगाली द्वारा, द्वारा गोवा पर कब्जा, अहमदनगर के निजामशाही राज्य, बीजापुर में आदिल शाही का राज्य। यहाँ पर देखिए पुतुलगाही जो ये 1510 में हुआ है और ये बीजापुर सबसे पहले हो जाएगा क्योंकि ये 1489 में ही हुआ है, तो यही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये पर है अहमदनगर, तो अहमदनगर याद रखिएगा 1490 में शायद हुआ था। कब हुआ था? 1490 में हुआ था, तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। और यह जो हुआ था 1490 और यह हुआ था 1512 में, तो ये सब चीज़ एकदम याद रखिएगा, उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नहीं है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है मार्को पोलो किस देश का वासी था? तो मार्को पोलो आपको पता है कहाँ का है? इटली का। कहाँ का वासी है? इटली का। और यह जो है याद रखिएगा ये इटली का था और ये यात्री जो है बारह सौ चौवन ईस्वी में जो है इसका जन्म हुआ था। कब हुआ था? बारह सौ चौवन ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। तो यह भी चीज़ एकदम आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा कालक्रम के अनुसार सही है? यहाँ पर कालक्रम के अनुसार आपको सही बताना है कि कौन कौन सही है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले कौन आया था? रामानुज आया था, तो रामानुज एक ही में है, तो ऑप्शन नंबर यही हो जाएगा। रामानुज के बाद नामदेव, नामदेव के बाद चैतन्य, चैतन्य के बाद तुलसी।
तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। कौन हो जाएगा? Option number B. चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफी जाने जाते हैं। सूफी जो है याद रखिएगा, सूफी जाने जाते हैं मुस्लिम संत के नाम से। ये देखिए बिहार पुलिस 2012 में पूछा गया, इस तरह के क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए दोस्तों क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? देखिए उत्तर भारत में जो है दक्षिण भारत से किसने लाया? रामानंद ने। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, रामानंद। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट के शासनकाल में मुगल दरबार में चार तस्लीम और जमीन बोस लागू किए गए? देखिए चार तस्लीम और जमीन बोस जो लागू किए गए वो शाहजहां के दरबार में लगाए गए। कहाँ पर लगाए गए थे? शाहजहां के दरबार में लगाए गए थे, यानी कि जमीन पर दंडवत रख के प्रणाम करना जब राजा आएगा। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अकबर के काल का भूमि का वर्गीकरण नहीं है? यानी कि अकबर के भूमि का वर्गीकरण यहाँ पर बोला गया है कि कौन नहीं है, ये आपसे पूछा गया है। ये कौन हो जाएगा? ये हो जाएगा जड़िया। कौन हो जाएगा? जड़िया। देखिए पोलज, पोलज जो हो गया जिसमें कि तीन चार साल बाद जो है जमीन सब साल भर खेती करते हैं, ये हो गया आपका पोलज। पडोती हो गया तीन चार साल बाद जब खेती करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं पडोती। बंजर जो है कभी नहीं खेती करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं बंजर। यहाँ से आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां आरा द्वारा लिखित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी है, तो इसको बोलते हैं मुनीस अल अरबा। क्या बोलते हैं? मुनीस अल अरबा। तो यहाँ पर शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, देखिए चिश्ती संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? शेख मोइनुद्दीन चिश्ती थे, तो ये भी चीज ध्यान रखिएगा। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के बाद कौन आया था? तो याद रखिएगा इसके बाद जो आया था वो आया था बाबा बख्तियार काकी। कौन आया था? बख्तियार काकी आया था, तो याद रखिएगा बख्तियार काकी, बख्तियार काकी हो जाएगा। उसके बाद जो है बाबा फरीद थे। कौन थे? बाबा फरीद। इसका कार्यक्रम कभी-कभी पूछ देता है, तो ये याद रखिएगा। बाबा फरीद के बाद कौन हो जाएगा? बाबा फरीद जैसे ही आपका हो गया उसके बाद आ जाएगा निजामुद्दीन औलिया। कौन आ जाएगा? निजामुद्दीन औलिया। ये बहुत संबंधित थे, जो इसने जो है सात शासकों का शासनकाल देखा था। उसके बाद था अमीर खुसरो। कौन थे? अमीर खुसरो। तो इस तरह से आपको ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल में डैश उत्तर पश्चिम भारत का एक महत्वपूर्ण हस्तशिल्पिक उत्पादन और वितरण केंद्र कौन था? तो ये हो जाएगा आपका लाहौर। क्या हो जाएगा? लाहौर। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर। ये 2021 में देखिए आपका बिहार पुलिस में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ऐतिहासिक क्रमानुसार से ठीक है? देखिए यानी कि यहाँ पर बोला गया है मुगल वंश के बारे में, मुगल वंश के बारे में बोला गया है। तो मुगल वंश के बारे में टोटल चीज जान लीजिए। देखिए मुगल वंश का स्थापना किसने किया था? बाबर ने किया था, लोदी वंश को हराकर, यानी कि पानीपत के प्रथम युद्ध से 1526 से। बाबर के बाद इसका शासक कौन बना? तो याद रखिएगा बाबर के साथ बना हुमायूं। कौन बना? हुमायूं बना। हुमायूं के बाद कौन बना? अकबर। अकबर के बाद कौन बना? शाहजहां।
सॉरी जहांगीर। अकबर के बाद कौन बना? जहांगीर। जहांगीर के बाद कौन बना? शाहजहां। शाहजहां के बाद कौन बना? औरंगजेब। तो इस तरह से आपको याद रखना, कौन बना? औरंगजेब। तो यहाँ पर से मिला लीजिए कौन कौन है। बाबर तो है ही नहीं, तो हुमायूं से है। हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर होगा। हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो अकबर का मकबरा जो है फतेहपुर सीकरी में, सॉरी सिकंदरा में है। कहाँ पर है? सिकंदरा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर। यही बात करें दिल्ली में किसका है? हुमायूं का है। किसका है? हुमायूं का है। आगरा में किसका है? शाहजहां का आगरा में। कहाँ पर है? शाहजहां में आगरा में है। यही बाबर की बात करें तो बाबर का पहले कहाँ पर था? आगरा में था, लेकिन बाद में जो है इसका काबुल में कर दिया गया। कहाँ पर कर दिया? काबुल में। ये सब चीज़ एकदम आपको याद रखना है। जैसे पूछेगा औरंगजेब, औरंगजेब का कहाँ पर है? औरंगजेब का याद रखिएगा ये जो है आपका औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। बीबी का मकबरा जहाँ पर है वहीं पर औरंगजेब का है। तो ये सब चीज़ एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध किनके बीच हुआ था? यानी कि पानीपत का प्रथम युद्ध यहाँ पर पूछा है किसके बीच हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और जो है इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। इक्कीस अप्रैल, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी को हुआ था। वहीं बात करें जो है अकबर और बाबू, अकबर और हेमू के बीच, अकबर और हेमू के बीच जो है पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था जो कि पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, तो ये याद रखिएगा। वहीं बात करें तीसरे पानीपत का युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था जो कि अफगान और मुगल के बीच हुआ था, तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। अफगान और मराठा के बीच हुआ था, तो ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, हेमू को किसने हराया था? तो हेमू को पानीपत के द्वितीय युद्ध में किसने हराया था? अकबर ने हराया था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये हुआ था कब? पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को। तो ये याद रखिएगा पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को जो है क्या हुआ था? पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, दीन ए इलाही किसने शुरू किया था? तो दीन ए इलाही किसने शुरू किया था? दीन ए इलाही जो है अकबर ने शुरू किया था। और यह किसने कब किया था? पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में किए थे। कब किए थे? पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह के बचपन का नाम क्या था? देखिए शेरशाह, यहाँ पर शेरशाह आता है, थोड़ा सा शेरशाह के बारे में जान लीजिए। शेरशाह जो है याद रखिएगा सूरी वंश का संस्थापक कौन था? शेरशाह सूरी था। तो याद रखिएगा ये हो जाएगा फरीद, इसके बचपन का नाम फरीद था, ये याद रखिएगा आप लोग। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद को किसने बनवाया? ये देखिए अभी जो B S S C C G L three का एग्जाम हुआ था इसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। और दिल्ली और आगरा इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। तो दिल्ली के लाल किले में किसने किया था? औरंगजेब ने। वहीं अगर आगरा में पूछेगा तो आगरा में क्या हो जाएगा? शाहजहां हो जाएगा, सॉरी शाहजहां हो जाएगा आगरा में। यहाँ पर शेरशाह है तो आगरा में हो जाएगा शाहजहां। देखिए ये बिहार पुलिस, पुलिस में भी पूछा गया है और फॉरेस्ट गार्ड में भी पूछा गया है। तो इस तरह के क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो इस तरह क्वेश्चन को आपको बना के जाना है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो बुलंद दरवाजा है जो है गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने बनवाए थे और वो कहाँ पर है? फतेहपुर सिकरी में है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और बुलंद दरवाजा जो है ये कब बना था? तो याद रखिएगा जब गुजरात विजय पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में हुआ था उसी समय जो है ये बने थे। सॉरी पंद्रह सौ तिहत्तर में। कब हुआ था? पंद्रह सौ तिहत्तर में इसका निर्माण हुआ था, ये याद रखिएगा पंद्रह सौ तिहत्तर में। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है रजमनामा फारसी में अनुवाद था। तो रजनामा किसका फारसी में, रजमनामा का अर्थ होता है योद्धाओं का पुस्तक। क्या होता है? योद्धाओं का पुस्तक होता है इसका हिंदी और इसका अर्थ होता है, और ये जो है महाभारत की है। महाभारत का फारसी में अनुवाद क्या कहलाता है? रजनामा कहलाता था। और ये जो रजनामा है ये किया किसने था? तो याद रखिएगा बदायूनी ने किया था। किसने किया था? बदायूनी ने किया था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह मुगल सम्राट जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ था कौन था? देखिए वह मुगल सम्राट कौन था जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ था? तो वो थे औरंगजेब। कौन थे? औरंगजेब थे, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अकबर के शासनकाल में राजा टोडरमल कौन था? देखिए अकबर के, अकबर, अकबर के शासनकाल में नौ नवरत्न रहते थे। कौन बोलते थे? नवरत्न रहते थे। नवरत्न रहते थे जिसको कि हम लोग नवरत्न बोलते थे। नौ पंडित रहते थे जिसको हम लोग नवरत्न बोलते थे। उसी में एक था टोडरमल। टोडरमल जो है याद रखिएगा वित्तीय सलाहकार था। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरहवीं शताब्दी में डैश द्वारा किए गए प्रयोग के तात्पर्य से सोलहवीं शताब्दी के बाबर द्वारा प्रयुक्त शब्द के अर्थवत के समान है। तो ये किसके द्वारा है? तो ये जियाउद्दीन बर्नी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किस मशहूर मुगल शासक ने बनवाया? तो दिल्ली में जो हुमायूं का मकबरा है ये किसने बनवाया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये अकबर इसका पुत्र था तो इसी ने बनवाया होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। मुगल वंश की स्थापना भारत में हुई। तो मुगल वंश की स्थापना जो है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध से हुई और इसका किसने किया था? तो बाबर ने किया था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है गुलबदन बेगम ने किसके कहने पर हुमायूं नामा लिखा था? तो गुलबदन बेगम जो है याद रखिएगा किसने कहने पर हुमायूं नामा लिखा? तो ये जो है अकबर के कहने पर लिखा। किसके कहने पर? अकबर के कहने पर। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल यहाँ से राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अकबर के अकबर के पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में चित्तौड़ आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? तो पंद्रह सौ सड़सठ में जब चित्तौड़ का आक्रमण किया तो वहां पर शासक कौन था? तो याद रखिएगा उदय सिंह थे। और ये देखिए बिहार पुलिस में भी पूछा गया है और बिहार दरोगा में भी पूछा गया है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेंगे, इसीलिए जो है यहाँ पर हम बहुत ही अवेलेबल करवाते हैं। जितना भी प्रीवियस ईयर का सभी सब्जेक्ट का हम आपके बीच ला देंगे। ये आप हमारे पर भरोसा किए हैं तो हम भरोसा पे आपका खड़ा उतरेंगे, ये हम आपसे विश्वास करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखिए, लेकिन इससे पहले जो जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी जरूर क्या कीजिए। देखिए शेरशाह का मकबरा स्थित है, तो शेरशाह का मकबरा कहाँ पर है? सासाराम में है। कहाँ पर है? सासाराम में है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमीदो हमीदा बानो बेगम की माँ थी। हमीदा बानो बेगम किसकी माँ थी, ये आपको बताना है। यह जो है अकबर की माँ थी। किसके थी? अकबर का था, तो यानी कि हुमायूं की पत्नी थी कौन, ये भी याद रखना है, हमीदा बानो बेगम। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस मुगल शासक ने साहू को मुक्त कर दिया था? तो साहू को मुक्त कर दिया था किसने कर दिया था? याद रखिएगा मुअज्जम, जिसको कि हम लोग बहादुर शाह प्रथम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बहादुर शाह प्रथम, बहादुर शाह प्रथम भी बोला करते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। मुगलों और मेवाड़ के बीच संधि कब हुआ था? तो मुगलों और मेवाड़ के बीच जो है 1611 ईस्वी में संधि हुआ था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है। क्या रखना है? ध्यान रखना है। तो ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। 1611 में नहीं हुआ था, यहाँ पर माफी चाहते हैं, 1615 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1615 ईस्वी में मुगलों और मेवाड़ के बीच संधि हुआ था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। ताजमहल के लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था? तो ताजमहल के पत्थर कहाँ से लाया गया था? तो मकराना से लाया गया था। तो यहाँ पर से बात रखिएगा, ताजमहल का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था मुमताज के याद में। किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था मुमताज के याद में। और इसका वास्तुकार कभी कभी पूछ देता था, तो याद रखिएगा वास्तुकार जो बिहार पुलिस में पूछा गया है तो कौन हो जाएगा? उस्ताद अहमद लाहौरी। कौन हो जाएगा? उस्ताद अहमद लाहौरी। और इसका जो रूपरेखा तैयार किया था वो था कौन? उस यानी कि बोल सकते हैं उस्ताद ईसा थे इसका रूपरेखा तैयार करने वाला। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सुलह ए कुल की नीति किसने अपनाया था? सुलह ए कुल यानी कि अगर दो बीच के दो लड़कों के बीच अगर झगड़ा हुआ तो उसमें जो सुलह ए कुल यानी कि दोनों को आपस में मिला दिया, ऐसा काम किए थे अकबर ने। तो अकबर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अकबर का जो काल काल था तो याद रखिएगा 1556 से लेकर 1605 तक था। कब तक था? 1556 से लेकर 1605 तक। ये भी चीज़ एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच हुआ था? तो अभी तुरंत बताया अफगान और मराठा के बीच हुआ था। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल यहाँ पर से राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है निम्नलिखित में से किस किसे मुगल बादशाह द्वारा बुरहान उल मुल्क की उपाधि धारण किया था? तो बुरहान उल मुल्क जो है ये याद रखिएगा सादत खां को मिला था। किसको मिला था? सादत खां को। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके काल में चांदी के जलाली सिक्के का निर्माण किया गया था? तो जलाली सिक्के का निर्माण किसके कार्यकाल में किया गया था? तो याद रखिएगा ये अकबर के कार्यकाल में किया गया था। किसके द्वारा? अकबर के कार्यकाल में। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है जहांगीर के शासनकाल को निम्नलिखित में से किस चित्रकार को नादिर उल उस खिताब से नवाजा गया? देखिए नादिर उल उस रहे तो नादिर उल उस किसको मनाया गया? तो याद रखिएगा उस्ताद मंसूर। उस्ताद मंसूर जो है याद रखिएगा पक्षी का दुर्लभ पक्षी पशु का चित्र बनाते थे। तो ये भी चीज एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। और यहाँ पर एक है रुजम्मा, नादिर उर्स, नादिर उल उल रुजम्मा उजम्मा, ये जो किसको मिला था? तो ये अबुल हसन को मिला था। तो ये भी जानकारी आपको रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल शासक के मुगल शासन में मनसबदारी प्रणाली का प्रवर्तन क्या था? तो मुगल शासन में जो मनसबदारी प्रणाली का प्रवर्तन था वो किसने चलाया था? अकबर ने चलाया था। और ये तो बिहार पुलिस 2000 फायरमैन देखिए दोनों में पूछा गया है 2018 में, बिहार पुलिस कांस्टेबल में भी पूछा गया है और फायरमैन में भी पूछा गया है। तो देख रहे हैं किस तरह के क्वेश्चन रिपीट होते हैं। यही सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको हल्का भारी देखने का कोई जरूरत नहीं, बल आप प्रीवियस ईयर करके जाइए, एग्जाम में बेहतर कर पाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुगल काल में सर्वाधिक मनसबदार किसके शासनकाल में थे? तो ये जो थे सबसे अधिक मनसबदार जो है औरंगजेब के शासनकाल में थे। किसके शासनकाल में थे? औरंगजेब के शासनकाल में थे, ये आपको ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, पानीपत के तृतीय युद्ध में कौन सा मुगल बादशाह मराठाओं से संरक्षण में आ गया? तो मराठाओं के संरक्षण में कौन आ गया? शाह आलम। शाह आलम याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पर से राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चगताई तुर्क शासन भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो चगताई तुर्क शासन जो है भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो यह मुगल नाम से जाना जाता है। देखिए किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बिहार पुलिस कांस्टेबल, ये 2012 का क्वेश्चन है और यही सब क्वेश्चन अगर अभी भी रिपीट कर दिया तो बहुत सारे लड़के जो है इस तरह के क्वेश्चन को नहीं बना पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिर्जा गालिब किस सम्राट के समय थे? तो मिर्जा गालिब जो है ना एक प्रकार के शायर थे। जिस तरह की अभी बिहार पुलिस का एडमिट कार्ड आएगा उसके बाद जो है पटना में आप देखिएगा हर गली चौराहे में आपको सेटर ही मिलेगा, लेकिन इससे कोई होना जाना नहीं है। आपको अभी बात पता है कि इस बार जो है क्वेश्चन आउट नहीं होगा, इसीलिए आप अपना तैयारी एकदम पूरा जाहिर मन से कीजिए। और ये जो था किसके समय था? बहादुर शाह जफर के समय था। उसी तरह जो मिर्जा गालिब जो मिर्जा गालिब के समय जो है हर गली चौराहा पे आपको शायर वाला मिल जाते थे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम चटगांव जैसे पूर्वोत्तर भागों पर विजय प्राप्त करने वाला मुगल सेनापति कौन था? तो मुगल सेनापति ये बोला गया कि कौन था, तो ये आपसे पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा जसवंत सिंह। कौन हो जाएगा? जसवंत सिंह। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, जयपुर शहर का संस्थापक कौन था? तो जयपुर शहर का संस्थापक कौन था? तो राजा सवाई जयसिंह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number B. ये देखिए 2012 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये सब चीज एकदम आपको ध्यान रखनी है। और इसका जो स्थापना किया था याद रखिएगा 1727 ईस्वी में लगभग किए थे, तो ये भी चीज ध्यान रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है ये बोला गया। देखिए अकबर के समय में विलियम हॉकिंस था, नहीं रॉल फिंच आए थे। कौन आए थे? रॉल फिंच आए थे, यानी कि जॉन अंग्रेज आए थे किसके शासनकाल में? जहांगीर के समय में विलियम हॉकिंस आए थे, तो ये हो जाएगा। शाहजहां के शासनकाल में टॉमस रो आया था, टॉमस रो भी जहांगीर के शासनकाल में आया था। और शाहजहां में आया था पियर पीटर मुंडी। क्या आया था? पीटर मुंडी आया था, ये ध्यान रखिएगा। और औरंगजेब में आया था मुनोची, और मुनुची के साथ आया था निकोलियाओ, याद रखिएगा निकालियाओ, ये भी चीज एकदम आपको ध्यान रखनी है। और यह बिहार पुलिस में देखिए पूछा गया क्वेश्चन है, किस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं आपको देख के पता चल गया होगा। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल का पतन शुरू हुआ। तो मुगल काल का जो है पतन जो है याद रखिएगा जब औरंगजेब का मृत्यु 1707 में हो गया था, 1707 के बाद जो है इसका हो गया, तो यानी बोल सकते हैं आधुनिक काल में। ऑप्शन नंबर सी, ये भी बिहार पुलिस कांस्टेबल का पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। औरंगजेब की मृत्यु पश्चात किस नेता ने नेतृत्व में जाट काफी शक्तिशाली हो गए? तो जाट जो है काफी शक्तिशाली हो गया चूड़ामन के कार्यकाल में, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यह भी बिहार पुलिस का पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन थे गालिब थे। गालिब क्या थे? गालिब एक प्रकार के बोले हम क्या थे? कवि थे। कवि हो जाएगा मिर्जा गालिब जिसको बोल सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चौसा की लड़ाई में शेरशाह ने किसको हराया था? यहाँ से ध्यान से देखिए, चौसा का लड़ाई कब हुआ था? तो याद रखिएगा चौसा का जो लड़ाई हुआ था ये उनचालीस में हुआ था। चौसा का लड़ाई कब हुआ था? तो याद रखिएगा पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चौसा का लड़ाई हुआ था। इसमें जो है किस हुमायूं हरे थे और इसको हराया था किसने? याद रखिएगा शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी के बाद एक भी एक होता है कन्नौज का युद्ध। याद रखिएगा ध्यान से, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपका, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध इसको बोल सकते हैं। तो कन्नौज या बिलग्राम के युद्ध से जो है पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ था और इससे जो है मुगल वंश का स्थापना समाप्त हुआ और इसके जगह पे जो है शेरशाह सूरी ने सूरी वंश का स्थापना शुरू किया। उसके एक बाद होता है सरहिंद का युद्ध। क्या होता है? सरहिंद का युद्ध होता है। सरहिंद का युद्ध पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में होता है। इसमें जो है सिकंदर शाह सूरी जो है हरते हैं और उसके जगह पे हुमायूं ने पुनः जो है मुगल वंश को संस्थापित करते हैं। तो ये चीज़ क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो यहाँ से हमने पूरा आपको डिटेल में बताने का प्रयास किया। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक देव का जन्म किस सन में हुआ था? तो आपको पता है गुरु नानक का जन्म जो है चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा पंजाब के रावी नदी के तट पर हुआ था। पंजाब के रावी नदी के तट जो है इस तलवंडी नामक एक स्थान है वहीं पर हुआ था, ग्राम है वहीं पर हुआ था। और इनकी मृत्यु जो है याद रखिएगा पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था और करतार में हुआ था। कहाँ? करतारपुर में हुआ था, तो ये याद रखिएगा। और गुरु नानक जो है सिख सिख संप्रदाय की स्थापना किया था, तो यह भी चीज़ ध्यान रखिएगा। और सिख संप्रदाय के दूसरे गुरु गुरु नानक के बाद कौन हुए? इसमें कुल दस गुरु हुए सिख में। और याद रखिएगा इसका दूसरा जो गुरु था, दूसरा गुरु कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अंगद। कौन हो जाएगा? जिसको कि हम लोग बोलते थे अंगद बोलते थे या लहना इसका मूल नाम था, तो याद रखिएगा लहना या मूल नाम लहना। तीसरा कौन हो जाएगा? अमरनाथ थे। कौन थे? अमरनाथ थे। और चौथा कौन थे? रामदास थे। कौन थे? रामदास थे। और पांचवा जो था अर्जुन देव था। कौन था? पांचवा जो है अर्जुन देव था। और इसी की हत्या जो है जहांगीर ने करवा दी थी, तो याद रखिएगा अर्जुन देव की हत्या जहांगीर ने करवा दिया था, याद रखना है। और जो है एक नम्मा गुरु थे तेग बहादुर। तेग बहादुर की हत्या किसने कराया था? ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तेग बहादुर की हत्या करवाए थे औरंगजेब ने। किसने कराए थे? औरंगजेब ने इसकी हत्या करवा दिया था, तो ये याद रखिएगा। और सिख धर्म के जो है दसवें गुरु कौन थे? तो याद रखिएगा सिख धर्म के दसवें गुरु थे, तो याद रखना है आपको कौन? गुरु गोविंद सिंह। इस तरह के क्वेश्चन को आपको एकदम पूरा डिटेल में देख के जाना चाहिए, तभी आपकी तैयारी बेहतर मानी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, खालसा की स्थापना किसने किया था? तो खालसा की स्थापना पता है गुरु गोविंद सिंह ने किया था। किसने किया था? गुरु गोविंद सिंह। इसका जो है सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में जन्म हुआ था या सोलह सौ छियासठ में इसका जन्म हुआ था। किसमें हुआ था? सोलह सौ छियासठ ईस्वी में जन्म हुआ था।
तो ये चीज़ एकदम आपको ध्यान रखनी है। पटना के पटना साहिब में हुआ था, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या हो गया, गुरु गोविंद सिंह के माता का क्या नाम था? गुरु गोविंद सिंह के माता का नाम था गुजरी देवी। क्या था? गुजरी देवी। तो याद रखिएगा गुजरी देवी यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिखों के गुरुओं के गुरु गोविंद सिंह थे, कौन थे? दसवें गुरु थे। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। प्रथम हमने बताया गुरु नानक, द्वितीय कौन हो जाएगा? गुरु अंगद, और तीसरा कौन हो जाएगा, पांचवा कौन हो जाएगा? गुरु अर्जुन देव। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन याद रखेगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया, सिखों के गुरुओं में गुरु गोविंद सिंह कौन थे? दसवें। ये तो क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है, माफी चाहते हैं रिपीट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया, निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरु लिखी गुरुमुखी लिपि का प्रारंभ किया? तो ये किसने किया? गुरु अंगद देव ने। इसके जो है मूल नाम क्या था? इसका मूल नाम भी कभी पूछ देता है तो याद रखिएगा लाहना। क्या था? लाहना। इसी ने जो है गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, गुरु गोविंद सिंह के रचनाओं को संपादन किस पुस्तक में किया गया है? तो याद रखिएगा ये गुरु जो है गुरु दसम गुरु थे, दसवें गुरु के दसम गुरु के नामक पर किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कश्मीर का अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान कौन था? तो याद रखिएगा जैनुल आब्दीन। कौन थे? जैनुल आब्दीन थे। तो सुल्तान जैनुल आब्दीन हो जाएगा बिल्कुल right answer option number D. और इसी ने जो है बुलर झील का निर्माण भी करवाया था, तो आपका ये भी चीज़ एकदम याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या बोला गया, चार मीनार स्थित है। चार मीनार कहाँ स्थित है? ये भी चीज एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। चार मीनार जो है हैदराबाद में स्थित है। कहाँ है? हैदराबाद में है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल याद रखिएगा। और ये जो किए थे बीजापुर के शासक किए थे कौन? कुली कुली कुतुब शाह। कौन किए थे? कुली कुतुब शाह ने इसका स्थापना किया था। तो ये भी चीज़ एकदम आपको जानकारी रहनी चाहिए। यहाँ से आपका जो है पूरा कवर करवा दिया हमने। और क्वेश्चन है नहीं? और क्वेश्चन नहीं है। जितने भी बिहार पुलिस में और बिहार दरोगा में पूछे गए क्वेश्चन थे मॉडर्न मेडिवल हिस्ट्री का, मेडिवल हिस्ट्री का टोटल हमने करवा दिया। अब आपको कैसा चाहिए, कल जो है हम सोचे हैं कि जो भी बायोलॉजी का आपका बचा हुआ पार्ट है उसको हम लोग कवर कर लेंगे। उसके बाद जो है फिर एक दिन हिस्ट्री का कवर कर लेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री, क्योंकि पता है आपको मॉडर्न हिस्ट्री जो, जो है बहुत सारा प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री को कवर करेंगे और बायोलॉजी मॉडर्न हिस्ट्री को समाप्त होने के बाद तब फिर पॉलिटी को कर लेंगे। उसके बाद साइंस में फिजिक्स ले लेंगे, पॉलिटी फिजिक्स को एक साथ करके उसके बाद जो है केमिस्ट्री और फिर कर लेंगे ज्योग्राफी को। तो यहाँ से पूरा आपका कवर हो जाएगा। और रही करंट अफेयर के बाद, तो करंट अफेयर आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, मात्र पाँच से छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जितने भी एसपीडी में क्वेश्चन दिए जाते हैं टोटल क्वेश्चन को हम एक दिन में कवर करवा देंगे किसी दिन संडे देखकर। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो ये अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी चैनल में नहीं जुड़े हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं हम लोग कल के प्रैक्टिस सेट में। जय हिंद, जय भारत।